गुर्मॉर्णिंग स्टुडेंट्स मैं आज आप लोगों को क्लास वन का मैट परहने जा रही हूं इसमें आप लोगों को दिया हुआ है पढ़ना है आप लोगों को one more than और one less than मतलब एक किसी अंग में एक जोर देने तो क्या होता है और एक घट आते हैं तो क्या होता है आप खुल के देखिए आपका बुख में कोशन नमर्ब ए में दिया हुआ है complete the following मतलब जो कोशन है उसको क्या करना है यहां में आप लोगों के बताया है काम कोशन नमबर वन में दिया हुआ है one more than two is यानि two में हम अगर one add करते हैं तो क्या आता है तो one में two में हम one add करते हैं तो हमारा आ जाता है three इसी तरीके से से हमारा कॉशन नमबर एक आहीं next question है उसमें दिया हुआ है one more than three is 3 में हम 1 एक करते हैं तो क्या आएगा तो हमारा क्या आजाएगा 4 आजाएगा फिर question number a में next question 2 में दिया हुआ है आपकर 1 less than 3 is यानि 3 में हम 1 less करते हैं तो क्या आता है तो 3 में जम 1 less कर देंगे तो हमारा आजाएगा 2 फिर one less than four is कहता है one में four में one less करेंगे तो हमारा क्या आएगा तो हमारा क्या यहां पर three आजाएगा इसी तरीके से next अग्ला जो पेज नमबर आपका 16 है उस पेज में आप लोगों को दिया हुआ है कोिर नमबर बर कुछ नमबर बें में आपको करना क्या है कुछ नमबर दिये होना आ लोगा ओसोष्ट कि बनाये है लेस देंट करता है अगार वाइं छरपन्त इसको क्या करता है था पिंक navy इसे क्लार Apollo के जो मैंने आप लोगों को पीछे सारे questions बताया है पढ़ाया है उसी पर कुछ अधारी जिसमें कुछ question दिया हुआ है इस question को आप लोगों complete करना है मैं आप लोगों को इसमें से question पढ़के बता रहे हूं आपके book में दिया हुआ है multiple choice questions इसमें 7 comes after मतलब 7 के just what जो हमारा होता है वो क्या आता है तो इसमें option में आपका दिया हुआ है 6 5 8 7 इसमें से हमारा कौन सा होगा जो 7 के after number होगा तो number हमारा हो जाएगा 8 7 के बाद मारा कौन सा number आता है 8 आता है इसी तरिकी से आपका next दूसरा question दिया हुआ है the disease that comes before one is कहता है one जो है वहां से पहले कौन सा डिजिप जो होगा वह हमारा पहले आता है तो वहां से पहले हमारा क्या आता है जीरो तो इसमें हमारा option में दिया हुआ है 2 3 0 और 6 तो हमारे एंसर क्या हो जाएगा जीरो इसी प्रकार से सारे questions को आप लोग complete किजिएगा यह सारे questions पीसे आप लोग को बताया गया है अगला next class में में आप लोगो next chapter बताऊंगी और समझाओंगी तब तक आप लोग इसको complete किजिए थैंक्यू